भारत पंजाब के 45 गाओं में फिल्म आयजाएगा भारत पाक बंटवारे का सीन सल्मान खान की 500 करोडी फिल्म सल्मान खान इस समय फिल्म रेस्टीन के आलावा फिल्म फिल्म भारत के लिए काफी ज्यादा चर्चा में चल रहे है बता दे कि इस समय फिल्म के निर्देशक अली अबास जफर फिल्म की शूटिंग लोकेशन पर काम कर रहे है हाल ही में उन्होंने फिल्म की शूटिंग के लिए इंडो पार्थ बॉर्डर के पास से एक फोटो शेर की थी तो अनुमान लगाया जा रहा था कि फिल्म की शूटिंग इंडो पार्थ बॉर्डर के पास होगी बता दे कि फिल्म की शूटिंग के लिए अब एक और ख़वर आई है जिसमें पता चला कि इस फिल्म की शूटिंग पंजाब के गाओं में की जाएगी जहां पर फिल्म का वो पार्ट फिल्म आया जाएगा जिसमें भारत और पाकिस्तान का विभारजन होना है बता दे कि सल्मान खान की इस फिल्म का पार्टीशन वाला भाग करी 45 गाओं में फिल्म आया जाएगा और इसकी शूटिंग करी 15 दिन चलने वाली है पंजाब के इन गावों की बात करें तो इन में किला रायपूर, गुजरवाल, बिल्दा और गुजराना जैसे गाव शामिल किये गए है बता दे कि सल्मान खान की इस मोस्ट अवेटेड फिल्म में प्रियंका चोप्रा लीडिंग लेडी के और पर नदर आने वाली है इसके पहले भी अली अबास ड्रफ़र को सल्मान के साथ देखा गया है ये दोनों जब भी साथ आते है तब वो काफी बड़ा धमाका करते है टाइगर जिन्दा है से पहले आली और सल्मान खान की जोड़ी फिल्म सुल्तान में बनी थी जो काफी ज्यादा अच्छी फिल्म थी इस बार फिर से सल्मान खान एक अलग ही अवतार में इस फिल्म में नजर आने वाले है फिल्म भारत की बात करें तो इस फिल्म का मुहर्त हो चुका है और फिल्म शूटिंग शुरू हो चुकी है सल्मान खान इसकी शूटिंग जल्दी ही लगातार करना शुरू करेंग और फिल्म 2019 की ईद में रिलीज होगी इस समय सल्मान खान फिल्म रेस टीन की शूटिंग में व्यस्थ है बता दे कि रेस टीन फिल्म इस सालीद पर रिलीज़ की जाएगी जिसकी तयाही काफी जोरों पर चल रही है भारत की बात करें तो फिल्म को सल्मान खान के जीजा अटूलगनी होतरी प्रोड्यूस कर रहे है ये प्रोजेक्ट काफी समय से बेंडिक था जो की अब फ्लोर पर आया है इसके साथ ही सल्मान खान और बाज खान की फिल्म दबंग टीन की शूटिंग भी शुरू करेंगे